हमने ये फार्म है जो रेंट किया है खेती के लिए। हमने यहाँ पर जो फार्म है वो दस बीघे का रेंट किया है। वैसे तो पूरे फार्म की साइज़ पैंतीस बीघा है, बाकी हमने केवल दस बीघा रेंट किया है क्योंकि यहाँ की जो मिट्टी है बलुई है, तो हम ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते थे। बीस बीघा किसी और को रेंट पे कर रहे हैं। और हमें जो फार्म में जो फैसिलिटी मिली है उसके नाम पर हमने एक जो कमरा था वो भी मांगा था, लेकिन इन्होंने देने से मना कर दिया। तो क्योंकि अगर हमें खाद वगैरह, बीज, दवाइयाँ वगैरह रखनी है तो वो हम कहाँ रखेंगे, तो ये हमने रेंट पे मांगा, लेकिन इन्होंने ये भी देने से मना कर दिया और इनके पाइपलाइन वगैरह ये भी देने से मना कर दिया। हमें केवल फैसिलिटी के नाम पर ये जो खेत है वो खेत है दस बीघे का पूरा फार्म, और ये जो बिजली कनेक्शन है और ये है, और इसमें पाँच एच पी का सबमर्सिबल बोरवेल है, तो पाँच एच पी का पंप उसमें डला हुआ है। तो ये केवल इस प्रकार हमारी फैसिलिटी है, ज़मीन और ये पानी, दो चीज़ हमें मिली है। और इसकी फेंसिंग जो वगैरह है देख लीजिए आप, इस प्रकार फेंसिंग है। अगर फेंसिंग के लिए भी हमने इनको बोला है, लेकिन देखते हैं कब तक ठीक करवाते हैं। वैसे तो हमें झटका मशीन लगानी पड़ेगी। आगे इधर जंगल है पूरा, तो इधर से काफ़ी जानवर आते हैं, सुअर, नील गाय वगैरह आते हैं इधर से। फार्म उधर आगे ट्रैक्टर चल रहा है, हेरो कटवा रहे हैं। ये जो ये ये जो खरपतवार है, ये जो पीला पीला फूल देख रहे हो आप, ये इसमें काफ़ी ज़्यादा उगा हुआ है। इसमें इसको हेरो कटवाने से क्या होगा कि इसकी हरी खाद लग जाएगी। अभी वैसे तो इसका बीज पक चुका है, मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए, ये जो बीज है वैसे तो ये पक चुका है, तो इसका मतलब है कि ये अगले साल एक बार फिर उगेगा। अगर ये थोड़ा कच्ची कंडीशन में कटता तो इसका उगने के चांसेस ख़त्म हो जाते। तो इस प्रकार ये फार्म है, पूरा पैंतीस बीघा फार्म है। हमने दस बीघा रेंट किया है। इसमें हमने जो दस बीघे में हम बजट लेके चल रहे हैं, पूरा दस लाख का बजट लेके चल रहे हैं, यानी कि स्टार्टिंग से लास्ट तक, जब तक फसल ख़त्म होगी तब तक का, पहली एक फसल का दस लाख तक का। आगे वाली फसल में हमारा बजट कम हो जाएगा क्योंकि हमें ड्रिप वगैरह, पाइप वगैरह, इनका खर्चा हमारा बच जाएगा। और रेंट का भी हम इसी में इंक्लूड कर रहे हैं। इसका रेंट है साढ़े बारह हज़ार रुपये बीघा, और साढ़े बारह हज़ार रुपये बीघा के हिसाब से ये हमारा एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये का इसका रेंट रेंट होने वाला है। ट्रैक्टर का खर्चा कितना आता है, बीज वगैरह कितना आता है, वैसे मैं बीज भी ले आया हूँ, कौन कौन से बीज लाया हूँ, किस कौन सी हम फसल इसमें लगाने वाले हैं, वो मैं आपको आगे वीडियो में दिखाता रहूँगा। जो टोटल जो खर्चा है, मैं फसल ख़त्म होने तक का मैं दस लाख रुपए का बजट लेके चल रहा हूँ, जो कि पूरा लोन पे है पैसा। हम यहाँ से प्रॉफिट कमा पाते हैं या नहीं, प्रॉफिट हमारा बनता है तो वो भी मैं आपके साथ पूरा शेयर करूँगा। मैं इसमें आपके साथ पूरा जो खर्चा है वो भी शेयर करूँगा। दस लाख का मैं बजट लेके चल रहा हूँ, पूरा लोन है, और दस लाख के बजट में मैं लेबर, फसल की हार्वेस्टिंग और लास्ट में अगर फसल के जो नया तैयार करना अगली फसल के लिए, वहाँ तक मैं इसको ऐड कर रहा हूँ इसमें दस लाख के बजट में। तो ये हमारा फार्म है। अगर हम यहाँ से कोई भी फसल करते हैं, कोई भी हमें जो भी प्रॉफिट होता है, नुकसान होता है, मैं सारी चीज़ आपके साथ शेयर करूँगा।